Hello friends, welcome to our YouTube channel Munni Das. तो दोस्तों आज हम आपको दिखाएंगे कि Angel One में चार्ट कैसे दिखते हैं और चार्ट सेटिंग आपको कैसे करनी है। सो दोस्तों आपको अपने फ़ोन में Angel One लॉगिन कर लेना है। सो दोस्तों मेरे फ़ोन में ऑलरेडी लॉगिन है, तो आप देख सकते हो ये है Angel One के होम पेज। उसके बाद दोस्तों हम वॉच लिस्ट में चले जाएंगे एंड पर्टिकुलर कोई स्टॉक को सिलेक्ट कर लेंगे। सो दोस्तों मैं इधर HDFC bank को सिलेक्ट कर लेती हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो चार्ट्स वाला ऑप्शन है, आपको इस ऑप्शन पे चले जाना है। सो दोस्तों आप देख सकते हो ये HDFC bank का चार्ट ओपन हो गया है। और दोस्तों ये जो नियरेस्ट में प्राइस देखने को मिल रहा है ये है HDFC bank का शेयर प्राइस। तो दोस्तों आप ऐसे करके इसको क्लोज एंड वाइड भी कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों फॉर एग्जांपल आपको इस कैंडल का प्राइस देखना है, इसके ऊपर थोड़ा टैप करना है। सो दोस्तों आप देख सकते हो इसको अप एंड डाउन करोगे तो इस कैंडल का प्राइस आपको देखने मिल जाएगा। और ये जो आपको देखने को मिल रहा है सो दोस्तों इसको आप टैप करोगे तो ये चार्ट जो है ये फुल्ली ओपन हो जाएगा। सो दोस्तों हम इसके ऊपर टैप करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हो ये चार्ट में फुल करके देख सकते हो। सो दोस्तों आप इसको नियरेस्ट में लाके भी इसको अच्छा से देख सकते हो। नेक्स्ट जो आपको ये मून के जैसा देखने को मिल रहा है, सो दोस्तों इसके ऊपर अगर आप टैप करोगे तो ये day mode and night mode हो जाता है। सो दोस्तों ये फिलहाल डे मोड में है, तो आपको अगर नाइट मोड में करना है तो आप सिंपली इसके ऊपर टैप करोगे। सो दोस्तों ये नाइट मोड में आप देख सकते हो। तो आपको जिसमें कंफर्टेबल हो उसमें आप देख सकते हो चार्ट्स को। सो दोस्तों मैं इसको डे में कन्वर्ट कर देती हूँ, मैं नॉर्मली डे पे ही देखती हूँ। उसके बाद दोस्तों आप नीचे देख सकते हो ये है इसका डेट रेंज। आप इसके ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हो कि HDFC bank का शेयर एक साल में या फिर पाँच साल में कितना बड़ा है या फिर कितना घटा है। सो दोस्तों हम इसके ऊपर नॉर्मली टैप करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हो ये फिलहाल अभी वन डे में है। आप इसको वन डे में क्लिक करोगे तो दोस्तों ये वन डे में देखने को मिल रहा है आपको। उसके बाद फिर से आप इसको, अ, वन ईयर में क्लिक करोगे तो दोस्तों आप देख सकते हो ये आ गया वन ईयर का चार्ट्स। सो दोस्तों अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो लॉन्ग टाइम के लिए तो दोस्तों आप वन ईयर, टू ईयर या फाइव ईयर चार्ट को देख के एनालिसिस कर सकते हो। सो दोस्तों हम इसको डे में कन्वर्ट कर देते हैं। सो दोस्तों अभी हम बात करेंगे टाइमिंग की। तो दोस्तों आप देख सकते हो इधर ऑलरेडी फाइव मिनट सिलेक्ट किया हुआ है। तो दोस्तों आपके सामने जो एक एक कैंडल देखने को मिल रहा है ये एक एक कैंडल फाइव मिनट्स का है। तो दोस्तों इसको आप चेंज कर सकते हो। आपको सिंपली इसके ऊपर फाइव मिनट के ऊपर टैप करना है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो आपके सामने एक मिनट, दो मिनट, तीन, चार, पाँच या फिर वन आवर वन डे में आप इसको देख सकते हो। सो दोस्तों अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हो तो आपको five minute, fifteen minutes and one hour and one day chart आपको देख के एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है।
सो, दोस्तों ऐसे करके आप इस चार्ट्स का टाइमिंग चेंज करके देख सकते हो। सो, दोस्तों अभी हम इस चार्ट को 15 मिनट्स में कन्वर्ट करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये 15 मिनट्स में आ गया है। और दोस्तों आपके सामने जो ये स्टार मार्क्स वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके होम पेज में ये शो करेगा। तो दोस्तों मेरे इधर ऑलरेडी 15 मिनट स्टार मार्क किया गया है और इधर है वन डे को। सो, दोस्तों अभी हम वन डे को करते हैं एंड फाइव मिनट्स को करते हैं। तो तो दोस्तों आप देखना मेरे होम पेज में ये शो करेगा। तो हम बैक आएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये ऊपर में five minute, fifteen minute and day candle में इसको शो कर रहा है। तो दोस्तों इस कैंडल को आप फाइव मिनट करके भी देख सकते हो एंड फिफ्टीन मिनट करके भी देख सकते हो। अगर आप फिफ्टीन मिनट में कन्वर्ट करते हो तो दोस्तों आपके सामने जो एक एक कैंडल देखने को मिल रहा है ये एक एक कैंडल फिफ्टीन मिनट्स का है। उसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करेंगे ये कैंडल्स की। तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरे इधर जितने चार्ट्स है ये कैंडल्स में है। सो दोस्तों इस चार्ट्स को आप कैंडल्स में, बार्स में भी एंड लाइन में भी देख सकते हो। तो इसके लिए आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो आपके सामने bars, candles, hollow candles, line, areas सब ऑप्शन आ चुका है। सो दोस्तों अगर आप लाइन को सिलेक्ट करते हो तो दोस्तों आप देख सकते हो आपका जो चार्ट है ये नॉर्मली लाइन पे आ चुका है। सो, दोस्तों आपको कैंडल्स में रखना है। नॉर्मली कैंडल्स भी अच्छे होते हैं एनालिसिस करना एंड कैंडल्स पे आपको अच्छा से क्लियर आ जाता है। तो दोस्तों अभी हम नेक्स्ट बात करेंगे आपको जो ये एफ एक्स वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है यह है इंडिकेटर। सो दोस्तों आपको चार्ट्स में इंडिकेटर लगाने के लिए आप इसके ऊपर टैप करोगे एंड इंडिकेटर सर्च करोगे। तो दोस्तों अगर आपको आर एस आई वाला वॉल्यूम एंड ई एम ए अगर आपको लगाना है या फिर और भी इंडिकेटर्स है जैसे कि पिवोट्स इंडिकेटर, तो आपको जो भी इंडिकेटर यूज़ करना है आप सिंपली इसके ऊपर टैप करोगे एंड सर्च करके आप इसको सिलेक्ट कर लोगे। तो दोस्तों मैं अभी फाइव ई एम ए आपको लगा के दिखाती हूँ। तो हम इसके ऊपर सिंपली टैप करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये सर्च आइकन वाला ऑप्शन आ गया। तो हम इधर सर्च करते हैं मूविंग एवरेज। सो दोस्तों आप देख सकते हो आपके सामने बहुत सारा ऑप्शंस आ गया है, लेकिन आपको जो ये देखने को मिल रहा है मूविंग एवरेज, आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। सो दोस्तों आप देख सकते हो चार्ट्स में मूविंग एवरेज जो इंडिकेटर है ये ऑलरेडी लग चुका है, इसमें आ भी गया है। लेकिन दोस्तों इसको सेटिंग्स करना है क्योंकि हमने बताया कि फाइव ई एम ए हमको चार्ट्स में लगाना है। तो दोस्तों ये जो ये वाला जो एम ए नाइन क्लोज वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, आपको इसके ऊपर सिंपली टैप करना है। सो दोस्तों टैप करने के बाद आपके सामने ये सेटिंग्स वाला जो ऑप्शन आ गया है, आपको इस सेटिंग्स ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है।
उसके बाद दोस्तों इनपुट्स में जो लेंथ वाला ऑप्शन है नाइन, इसको आपको कर देना है फाइव। उसके बाद दोस्तों क्लोज एंड ज़ीरो ई रखना है एंड स्मूथिंग लाइन को आपको ई एम ए कर देना है। उसके बाद दोस्तों स्मूथिंग लेंथ जो नाइन है इसको आपको क्या करना है, इसको आपको फाइव कर देना है। उसके बाद दोस्तों स्टाइल्स में जाओगे तो आप इधर से इसका कलर चेंज कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों विजिबिलिटी पे जो है आपको यही रखना है। उसके बाद दोस्तों नीचे ओके जो ऑप्शन आ रहा है आपको इस ओके ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। सो, दोस्तों आप देख सकते हो ये मूविंग एवरेज जो फाइव ई एम ए है ये हमारे चार्ट्स में लग गया है। सो, दोस्तों इतनी सिंपल तरीक़ों से आप हर इंडिकेटर को यूज़ कर सकते हो, लेकिन हर इंडिकेटर को सेटिंग्स अच्छा से करना चाहिए, उसके बाद ही आपको यूज़ करना है। उसके बाद दोस्तों आप इस इंडिकेटर को हाइड करना चाहते हो तो आपको सिंपली इस इंडिकेटर के ऊपर टैप करना है एंड इस आई वाला बटन देखने को जो मिल रहा है आपको इसके ऊपर टैप करना है। सो दोस्तों आप देख सकते हो मूविंग एवरेज जो है वो हाइड हो चुका है। आप इसके ऊपर फिर से टैप करोगे तो फिर से आ जाएगा। सो दोस्तों फिलहाल अभी हम इसको हाइड कर देते हैं। सो, दोस्तों अभी हम और भी कुछ टूल्स के बारे में बात करेंगे जिस टूल्स के माध्यम से आप सपोर्ट रेसिस्टेंस या फिर ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए हमें चार्ट्स को पहले छोटा कर लेना है, तो हमें इसके ऊपर फिर से टैप करना है। तो दोस्तों हम इसके ऊपर टैप कर लेंगे। उसके बाद आपको ये ब्लू कलर का जो एरो साइन देखने को मिल रहा है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। सो दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। सो, दोस्तों आपके सामने बहुत सारा टूल्स आ गया है, लेकिन हम कुछ ही पर्टिकुलर टूल्स के बारे में बात करेंगे जो नॉर्मली काम पे आते हैं। सो, दोस्तों पहले हम बात करेंगे इस ट्रेंड लाइन के बारे में। सो, दोस्तों ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के लिए सिंपली आपको इसके ऊपर टैप करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने बहुत सारा ऑप्शंस आ गया है, लेकिन दोस्तों आपको इस trend line and horizontal line and horizontal ray को यूज़ करना है और बाकी का इतना काम है नहीं। सो, दोस्तों पहले हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे, उसके बाद दोस्तों आप horizontal line and horizontal ray को आप सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस ड्रॉ करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। सो, दोस्तों हम ट्रेंड लाइन को सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है। को जहाँ से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है तो आप सिंपली उसके ऊपर टैप करोगे। तो हमें इधर से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है तो हम इधर इसको टैप करेंगे। इसको टैप करके आपको जहाँ से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है उधर आपको खींचना है। सो दोस्तों हाँ आपको ऐसे खींचना है। सो दोस्तों ये ट्रेंड लाइन हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आप जो ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया इसका कलर भी आप चेंज कर सकते हो। इसके लिए आपको सिंपली इस पेंसिल आइकन में जो ब्लू वाला दिखने को मिल रहा है आप सिंपली इसके ऊपर टैप करोगे। उसके बाद दोस्तों इधर से आप कोई भी कलर को सिलेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों हम इधर ब्लैक कलर को सिलेक्ट कर लेते हैं एंड आप इसका विड्थ को भी चेंज कर सकते हो थोड़ा। सो दोस्तों इसके लिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड टू पी एक्स का हम सिलेक्ट करते हैं। सो दोस्तों ऐसे करके आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हो।
उसके बाद दोस्तों नॉर्मली अगर आपको कुछ सपोर्ट या रेसिस्टेंस या फिर इंपॉर्टेंस लाइन ड्रॉ करना है सो दोस्तों आप उधर हॉरिजॉन्टल रे यूज़ करके भी कर सकते हो। इसलिए आपको सिंपली इस ट्रेंड लाइन के ऊपर फिर से टैप करना है एंड दोस्तों आपको हॉरिजॉन्टल लाइन या फिर हॉरिजॉन्टल रे सिलेक्ट करना है। सो दोस्तों हम हॉरिजॉन्टल लाइन को सिलेक्ट करते हैं एंड जहाँ से हमको ये इंपॉर्टेंस लाइन ड्रॉ करना है सो दोस्तों इधर हम टैप करेंगे। तो हमें इधर से खींचना है, हम इधर टैप करेंगे। सो दोस्तों आप देख सकते हो ये हॉरिजॉन्टल लाइन हो गया है। सो दोस्तों इंपॉर्टेंस लाइन यूज़ करने के लिए आप हॉरिजॉन्टल लाइन को यूज़ कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आप हॉरिजॉन्टल रे को भी यूज़ करोगे तो हॉरिजॉन्टल रे कैसे यूज़ करना है, तो दोस्तों इसके ऊपर सिंपली आपको टैप करना है एंड हॉरिजॉन्टल रे को सिलेक्ट करना है। एंड दोस्तों ये हॉरिजॉन्टल लाइन जो था वो फुल तुम्हारा चार्ट्स पे आ जाता है, लेकिन हॉरिजॉन्टल रे आपको जहाँ से लेना है उधर से राइट साइड तक ओनली फॉर आते हैं। तो दोस्तों हमें इधर इसको टैप करना है तो राइट साइड में ये आ गया है। सो दोस्तों ऐसे करके आप horizontal line, horizontal ray and trend line का इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करेंगे फिबोनाची रिट्रेसमेंट की। सो दोस्तों अगर आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट यूज़ करना है सो दोस्तों इसके ऊपर आपको सिंपली टैप करना है। तो इसके ऊपर हम सिंपली टैप करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो आपके सामने बहुत सारा ऑप्शंस आ गया है, लेकिन ये सारे ऑप्शन ज़्यादा काम का नहीं है। ओनली फॉर आपको फिबोनाची रिट्रेसमेंट वाला जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। इसके लिए आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है एंड अगर आपको अप साइड ट्रेड लेना है सो दोस्तों जहाँ से आपको लेना है उधर से पकड़ के आपको अप साइड खींचना है। सो दोस्तों ऐसे करके आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट को यूज़ कर सकते हो। सो दोस्तों फिलहाल अभी के लिए हम इसको डिलीट कर देते हैं। सो, हम नेक्स्ट बात करेंगे अगर आपको important support and resistance draw करना है सो दोस्तों कैसे आप ड्रॉ कर सकते हो। इसके लिए सिंपली आप इसके ऊपर टैप करोगे। सो, दोस्तों आपके सामने बहुत सारा ऑप्शंस आ गया है। तो दोस्तों आप सारे ऑप्शंस का यूज़ कर सकते हो, लेकिन नॉर्मली जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस होता है उसके लिए दोस्तों आपको इस रेक्टेंगुलर जो ऑप्शन है इस रेक्टेंगल ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको जहाँ से सपोर्ट या रेसिस्टेंस ड्रॉ करना है आप उधर उसको सिंपली टैप करोगे। सो दोस्तों मुझे रेसिस्टेंस ड्रॉ करना है तो दोस्तों हमें इधर इसको टैप करते हैं एंड इसको लंबा खींचते हैं। सो दोस्तों ऐसे करके आप important support and resistance draw कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है टेक्स्ट। आप अगर टेक्स्ट ऐड करना चाहते हो सो दोस्तों आप इधर टेक्स्ट ऐड कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों हम जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो मेजरमेंट की बात करेंगे वो है ये। अगर आपको long position and short position या फिर प्राइस रेंज आपको देखना है सो दोस्तों आपको सिंपली इस जो टूल्स है इस टूल्स का इस्तेमाल करना है।
सो, दोस्तों इसके ऊपर हम सिंपली टैप करेंगे। सो, दोस्तों आपके सामने बहुत सारा ऑप्शंस आ गया है लेकिन ये चार ऑप्शंस ओनली फॉर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक तो है लॉन्ग पोजीशन एक तो है शॉर्ट्स पोजीशन उसके बाद है डेट रेंज एंड और एक है प्राइस रेंज। सो, दोस्तों पहले हम आज लॉन्ग पोजीशन के बारे में बात करेंगे। तो लॉन्ग पोजीशन मतलब अगर मार्केट आप जा रहा है अगर आपको बाई करना है सो दोस्तों आप लॉन्ग पोजीशन का इस्तेमाल करोगे। तो दोस्तों पहले हम इस लॉन्ग पोजीशन को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको अगर इधर से बाई करना है तो मैं पहले थोड़े चार्ट को बड़े कर लेती हूँ। सो, दोस्तों फॉर एग्जांपल अगर आपको बाई करना है तो दोस्तों आपका टारगेट एंड स्टॉप लॉस कितना रहेगा ये डिसाइड करता है लॉन्ग पोजीशन। तो दोस्तों फॉर एग्जांपल आपको बाई करना है इधर तो आपको सिंपली इसके ऊपर टैप करना है एंड दोस्तों आपको ऊपर साइड इसको खींचना है। तो दोस्तों ऐसे करके आप अपना टारगेट सिलेक्ट कर सकते हो एंड आप अपना स्टॉप लॉस को भी सिलेक्ट कर सकते हो। सो, दोस्तों ये हुआ लॉन्ग पोजीशन की बात। तो इसको हम डिलीट कर देते हैं। सो, दोस्तों अभी हम नेक्स्ट बात करेंगे शॉर्ट पोजीशन की। तो अगर आपको सेल करना है तो दोस्तों आप इस शॉर्ट पोजीशन को सिलेक्ट कर लेंगे एंड अगर आपको इधर से सेल करना है तो इसके ऊपर आपको सिंपली टैप करना है एंड आपका जो टारगेट होगा आपको पहले खींच लेना है एंड आपका स्टॉप लॉस को सिलेक्ट कर लेना है। सो, दोस्तों आप देख सकते हो आपका जो टारगेट है ये है fourteen point forty nine rupees and आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो होगा five point two zero rupees. So दोस्तों आप short position and long position को इस्तेमाल कर सकते हो अपना टारगेट एंड स्टॉप लॉस के हिसाब से। तो अभी हम इसको डिलीट कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करेंगे प्राइस रेंज के बारे में। सो, दोस्तों प्राइस रेंज हम नॉर्मली इसलिए यूज़ करते हैं सपोज that आपको इधर से ऊपर तक देखना है कि प्राइस कितना रेंज तक गया है। सो, दोस्तों इसके ऊपर आपको सिंपली टैप करना है एंड अप साइड आपको खींचना है। सो, दोस्तों आप देख सकते हो इतना दूर प्राइस गया है जो कि है twelve point forty rupees and zero point seventy five percentage. So दोस्तों प्राइस रेंज का इस्तेमाल करके आप इसका रेंज निकल सकते हो कि नीचे से ऊपर या फिर ऊपर से नीचे जो मार्केट गया है एक कितना रेंज तक गया है। सो, दोस्तों अभी हम इसको डिलीट कर देते हैं। सो, दोस्तों ये चार मेजर टूल्स था जिसके बारे में मैं बता दिया। उसके बाद दोस्तों आप ये डिलीट वाला जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है आप इस डिलीट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो जितना भी चार्ट्स ड्रॉ हुआ है ये क्लियर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको जो ये आई बटन वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस आई बटन के ऊपर अगर आप टैप करोगे तो आपका जो चार्ट्स ड्रॉ हुआ है ये हाइड हो जाएगा। तो मैं ये करके आपको दिखाती हूँ। तो हम इस आई बटन के ऊपर टैप करेंगे। सो, दोस्तों आप देख सकते हो मेरा जो चार्ट्स है वो हाइड हो चुका है। आपको सिंपली इस आई बटन के ऊपर टैप करना है। सो, दोस्तों आप देख सकते हो मेरा मैंने जो ड्रॉ किया वो ड्रॉ आ गया है।
सो, दोस्तों आई होप कि मैं आपको अच्छे से समझा पाया कि Angel One में चार्ट कैसे देखते हैं एंड चार्ट में कौन सी कौन सी टूल यूज़ करना है और चार्ट सेटिंग्स क्या है। और दोस्तों कोई भी कंफ्यूजन रहे तो नीचे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so subscribe my channel and hit the bell icon. So दोस्तों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.